प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से क्लास 10th के बच्चों के लिए science का एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो लेकर के आ चुके हैं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को हर साल पेपर में पूछे जाने वाले संपूर्ण किताब के महत्वपूर्ण वायरल बहुविकल्पी प्रश्न लेकर के आ चुके हैं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को वो सारा का सारा बहुविकल्पी प्रश्न बताने वाला हूं जो कि हर साल पेपर में पूछा जाता है। इसलिए आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है, इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लेना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। बच्चों, यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी कड़ी मेहनत के साथ मैं आप सभी के लिए हाथ से लिख करके पूरे किताब के वायरल बहुविकल्पी प्रश्न लेकर के आ चुका हूं। और यकीन मानिए कि ये वीडियो देखने के बाद आप सभी का 20 में 20 MCQ इसी में से आएगा, इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लेना। आइए बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए हम यहाँ पे वीडियो कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पे सबसे जो पहला हमारा प्रश्न पूछा जा रहा है कि कौन सी धातु ठंडे जल के साथ हाइड्रोजन गैस निकालती है, तांबा, सोना, पोटेशियम या एल्यूमिनियम। तो इसमें से बताना है कि कौन सा ऐसा मेटल है जो कि ठंडे जल के साथ रिएक्शन करके हाइड्रोजन गैस को निकालती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चा पोटेशियम, ठीक है। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एमाइलेज एंजाइम क्रिया करता है, एमाइलेज एंजाइम क्रिया करता है प्रोटीन्स पर, कार्बोहाइड्रेट्स पर, वसाओं पर या लवणों पर, ठीक है। तो एमाइलेज एंजाइम ये कार्बोहाइड्रेट पर रिएक्शन करता है, दूसरा ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बच्चों, जितना क्वेश्चन बता रहा हूं सारे के सारे क्वेश्चन अति महत्वपूर्ण है, सभी क्वेश्चन को अभी कभी तुरंत रट लो, समझ लो, ठीक है, क्योंकि अब की बार बोर्ड के पेपर में यही आएंगे, इससे बाहर नहीं आएंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दीप्त प्रकाश स्रोत है, ठीक है, कांच, विद्युत बल्ब, चंद्रमा या इनमें से कोई नहीं। अच्छा, ये बताना है कि दीप्त प्रकाश का स्रोत कौन सा है। तो बिजली का जो बल्ब होता है वो दीप्त प्रकाश बोला जाता है, जो कि दूसरे के सहारे से जलता है उसको हम दीप्त प्रकाश बोलते हैं। और अदीप्त जिसको नेचर ने खुद बनाया है, जैसे सूर्य हो गया, ठीक है, सूर्य की रोशनी हो गई, धूप हो गया, उसको हम अदीप्त प्रकाश बोलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि लिथियम विकर्ण संबंध दर्शाता है, किसके साथ दर्शाता है? सोडियम के साथ, पोटेशियम के साथ, एल्यूमिनियम के साथ या मैग्नीशियम के साथ। तो लिथियम विकर्ण किसके साथ दर्शाता है? तो ये दर्शाता है मैग्नीशियम के साथ। यहाँ पे चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है बच्चा कि शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाती है, क्या ले जाती है बताओ? सिराएं, महाशिरा, दायां निलय या महाधमनी। तो शुद्ध रुधिर को शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाने वाली जो धमनी है उसको हम महाधमनी के नाम से जानते हैं। चौथा ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विद्युत इस्त्री की आधार प्लेट की बाह्य सतह पर पॉलिश की जाती है, किसकी पॉलिश होती है ये आपको बताना है। ठीक है, क्रोमियम की, बेंजीन की, अभ्रक की या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो भी आपका प्रेस वगैरह होता है तो प्रेस का जो सबसे निचला सिरा होता है, बाह्य सतह होता है, उसमें हम पॉलिश करते हैं क्रोमियम का। किसका करते हैं? क्रोमियम का पॉलिश करते हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि त्वचा का रंग गहरा करने वाला हार्मोन कौन सा होता है? MTH, MSH, STH या ACTH। तो त्वचा का गहरा रंग करने वाला हार्मोन का नाम है MSH। ठीक है, यहाँ पे सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखना, कई बार बोर्ड के पेपर में ये क्वेश्चन आ चुका है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है बच्चा कि निम्न में से कौन सा तत्व धात्विक है? फास्फोरस, हीलियम, लिथियम या सल्फर। इसमें धात्विक तत्व बताना है। ठीक है, ऐसा कौन सा तत्व है जो कि धात्विक है, मेटॉलिक है? यहाँ पे क्या हो जाएगा आप सभी का फास्फोरस हो जाएगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे सत्य हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि मनुष्य में प्रोटीन का पाचन सर्वप्रथम किसमें होता है? ठीक है, जो भी आपका बॉडी होता है उसमें प्रोटीन का पाचन सबसे पहले किस अंग में होता है ये आपको बताना है। मुख गुहिका में, ग्रास नली में, आमाशय में या आंत में। ठीक है, तो प्रोटीन का पाचन सबसे पहले आमाशय में होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीसरा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि किस दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब सदैव वस्तु से छोटा, सीधा व काल्पनिक बनता है, ये आपको बताना है। ठीक है, बताओ जल्दी से बताओ कि किस दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब सदैव वस्तु से छोटा बनेगा, सीधा भी बनेगा और काल्पनिक भी बन सकता है। ठीक है, तो समतल दर्पण होगा कि अवतल दर्पण होगा कि उत्तल दर्पण होगा या ये सभी होगा। तो उत्तल दर्पण में इस प्रकार का नेचर बनता है किसी भी प्रकृति का। ठीक है, उत्तल दर्पण में क्या होगा, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनेगा, सीधा भी बनेगा और काल्पनिक भी बनता है। ठीक है, इतने तमाम प्रकार के प्रतिबिंब का नेचर रहेगा। अगला क्वेश्चन कि ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी होती है, ये आपको बताना है। 2, 3, 4 या 6। तो ऑक्सीजन की बैलेंसी जो होती है बच्चा यहाँ पे 2 होती है। ठीक है, ऑक्सीजन की बैलेंसी कितनी होती है, 2 होती है। पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि रुधिर परिसंचरण की खोज किसने की थी? रुधिर परिसंचरण की खोज किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। उस वैज्ञानिक का नाम बताना है, रिसर्चर का नाम बताना है। विलियम हार्वे ने, वान ल्यून हॉक ने, स्टेफन हेल्स ने या लैंड स्टीनर ने? तो रुधिर परिसंचरण की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो विलियम हार्वे के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा पहला यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि विद्युत ऊर्जा की इकाई क्या होती है? विद्युत ऊर्जा यानी कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी की यूनिट बताना है। ठीक है, बताओ, वाट, किलोवाट या किलोवाट प्रति घंटा या किलोवाट घंटा। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी की जो यूनिट होती है वो किलोवाट घंटा होती है, कई बार हमने बता रखा है। ठीक है, क्या होता है? किलोवाट घंटा होता है। चौथा ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है बच्चा कि हार्मोन क्या होता है? बताओ हार्मोन क्या है? प्रोटीन है कि अमीनो अम्ल है कि साधारण कार्बोनेट है कि जटिल कार्बोनेट है? तो हार्मोन क्या है भैया? आप सभी का प्रोटीन है। पहला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। अगला हमारा very very most important question है, ध्यान से देखिएगा कि धातुओं को पतले तारों में खींचने की क्षमता को क्या कहा जाता है? तन्यता, आघात वर्धनीयता, ध्वनिकता या सुचालकता। तो धातुओं को पतले तारों में, ठीक है, पतले पतले तार में अगर खींचने की जो क्षमता होती है, स्ट्रेंथ होता है, उसको हम तन्यता बोलते हैं, टेंसाइल बोलते हैं। ठीक है, तन्यता बोलते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा पहला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पीत रस का रासायनिक प्रकृति क्या है? पीत रस का रासायनिक प्रकृति क्या है? अम्लीय है कि क्षारीय है कि जलीय है कि उदासीन है? पीत रस का रासायनिक प्रकृति क्या होगा भैया, ये आपको बताना है। तो क्षारीय हो जाएगा, ठीक है, बेस होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सेकंड बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। कई बार बोर्ड के पेपर में आ चुका है question, very very most important question है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? शून्य होती है कि अनंत होती है कि 25 सेंटीमीटर होती है कि -25 सेंटीमीटर होती है? तो समतल दर्पण का जो फोकस दूरी होता है, फोकल लेंथ होता है, वो इन्फिनाइट होता है, अनंत होता है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन, विकर्ण संबंध के तत्व हैं। ठीक है, विकर्ण संबंध अभी जो मैंने एक बार क्वेश्चन बताया था कि लिथियम किसके साथ विकर्ण दर्शाता है, ठीक है, अभी मैंने जस्ट पीछे वाला क्वेश्चन पूछा था। ठीक है, तो सेम टू सेम वही वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा उसको घुमा करके पूछा जा रहा है कि विकर्ण संबंध के तत्व है कौन कौन से, lithium beryllium, lithium magnesium, lithium sodium और ये एल्युमिनियम या सिलिकॉन। तो लिथियम हमेशा मैग्नीशियम के साथ विकर्ण दर्शाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सेकंड बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव हृदय में कक्षों या वेश्म की संख्या होती है। मनुष्य के हार्ट में जो कक्ष होता है, क्लास होता है, ठीक है, वर्ग होता है, उसकी संख्या बताना है, कितने उसके चैम्बर बने होते हैं, एक होता है कि दो होता है कि चार होता है कि तीन होता है। तो मनुष्य हार्ट का चार चैम्बर होते हैं, ठीक है, चार कक्ष में डिवाइड किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर चौथा यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया बच्चा कि धारा, करंट, ठीक है, जिसको हम आई से डिनोट करते हैं, तुल्य होती है। करंट, यहाँ पे करंट का यहाँ पे आपको यहाँ पे फार्मूला बताना है कि करंट किसके समान होगा, कि W अपान में RT, W into ये V है, ठीक है, W upon V T, W into V into T, ठीक है, W V अपान में T या W T अपान V, ठीक है। तो आपको बताना है कि करंट बराबर क्या होगा, तो V बराबर I into R होता है, ठीक है, उस हिसाब से भी आप यहाँ पे कर सकते हो। देखो V बराबर क्या होता है, I into R होता है, ठीक है, या आप यहाँ से W बराबर, ठीक है, W बराबर V बराबर होता है W by Q, और Q बराबर निकाल सकते हो I भी या C भी निकाल सकते हो। इस तरीके से W into V into यहाँ पे T right answer हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का सबसे अंतिम नंबर क्वेश्चन होगा कि पिट्यूटरी ग्रंथि, ठीक है, ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है, बताओ। प्रोलैक्टिन, सोमैटोट्रोपिन, वैस्ट्रोप्रेसिन या एडिनोकार्टिकोट्रोपिन, ठीक है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाला जो हार्मोन है उसको हम बोलते हैं वैसोप्रेसिन, ठीक है, वैसोप्रेसिन बोलते हैं। तीसरा ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना, ठीक है। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।